प्रदेश के बैंकों में अब धीरे-धीरे स्तीधी समाने हो रही है जहां दिन भर लोग लंबी-लंबी कतारों में पैसे बदलवाने वो चेंज करवाने में खड़े होते नजरा रहे थे वहीं अब काफी हद तक हाला सुधर गए हैं प्रेटननगरी मनाली में लोगों को अब बैंकों में लंबी-लंबी कतारों में खड़ा होते हुए नहीं देखा जा रहा है वहीं स्थाने लोगों के साथ-साथ सेलानियों को भी एटियम से पैसे निकालने में आसानी हो रही है दिरे दिरे अब प्रेटन नगरी मनाली में भी लोगों को अब बैंकों में लंबी लंबी कतारों में खड़ा होते हुए नहीं देखा जा रहा है पिछले कल से हालात काफी हद तक सुधर गए हैं जहां दो दिन पहले तक सभी बैंकों में लंबी-लंबी कतारे लग रहे थी, वहां अब कम संख्या में लोग आ रहे हैं, बैंकों में अब काम आसानी से हो रहा है, बैंक अधिकारियों का कहना है कि अब बैंकों में प्रयाप्त मात्रा में रुपया आ गया है, जिससे ये किल् स्थिती और सुधर जाएगी वह इस्थानी लोगों के साथ साथ सेलानियों को भी अब पैसे की लेंदेन करने में आसानी हो रही है अब पैसे में पैसे डालते हैं पर एक दो गंटे में करना हो जाता है क्योंकि वहां से अपने पैसे निकाले और हो गया है तेरे काम अच्छा अप मेरे ट्रांजेक्शन काफी आराम से हो गया मुझे सिर्फ 10-15 में एटी रोखना पड़ा बता दे कि मुश्किले जिलने के बाद भी लोग प्रधान मंतरी नेंडर मोदी के फैसले से सहमत है के चैनल के लिए मनाली से शिवराम प्राना की रिपोर्ट